मुगल काल के आरंभिक दौर से लेकर अभी हाल तक इस देश ने अनवरत संघर्ष किया और अनवरत प्रतीक्षा की इस बात की कि अयोध्या धाम में जहां भगवान राम का प्राकट्य हुआ, जन्म हुआ, उसी स्थान पर उनका भव्य दिव्य मंदिर बने और वहां रामलला संपूर्ण वैशिष्ट्य के साथ, संपूर्ण सौंदर्य के साथ स्थापित हो। और राष्ट्र का यह संकल्प सिद्ध हुआ बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को, और उसके बाद आज यह दिन देश के इतिहास में स्वर्णाक्षरों से अंकित हो गया, क्योंकि ये पहली रामनवमी है। रामलला के प्राकट्योत्सव का यह पहला वर्ष है जब रामलला अपने नए दिव्य भव्य नव्य मंदिर में विराजित हैं नूतन विग्रह के रूप में। और मध्य दिवस अति शीत न घामा पावस काल लोक विश्रामा, तुलसीदास जी ने लिखा, तो उसी मध्य दिवस के समय उन्हीं क्षणों में भगवान भुवन भास्कर उनका तिलक कर रहे, surya tilak. वो दृश्य आज भारत के इतिहास में अमर हो गया, समझ लीजिए। वो दृश्य कभी भूला नहीं, भारत में भूला नहीं जाएगा। हम कुछ दृश्य अमर होते हैं, उन्हीं अमर दृश्यों में एक दृश्य यह है जो आज का है कि जब रामलला के दोनों नेत्रों के बीच में सूर्यदेव की किरणें पड़ रही थी तो लग रहा था कि सूर्य अपने वंशज राम का तिलक करने आए हैं, राम सूर्यवंशी। अब इतना बड़ा अवसर हो गया और चुनाव सर पर, परसों वोट है। और आज जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं, अभी पांच मिनट पहले देश भर में एक सौ दो लोकसभा क्षेत्रों में चुनाव प्रचार थम गया है। उत्तर प्रदेश के आठ लोकसभा क्षेत्रों में जहां प्रथम चरण में चुनाव है, उन्नीस तारीख को मतदान है, वहां भी प्रचार थम गया, शोर थम गया।
अब अयोध्या में भगवान राम का surya tilak और उसके बाद उन सत्रह तारीख को और उन्नीस तारीख को देश में किसका राज तिलक, इसके लिए जनता को वोट करना है। surya tilak से राज तिलक तक भाजपा को लग रहा है राम जी करेंगे बेड़ा पार, चार सौ पार। तो विपक्ष कह रहा है कि नहीं, बेरोजगारी, महंगाई, पी डी ए, जाति की जनगणना आदि आदि इत्यादि तमाम मसले हैं। और राहुल जी एक नया मसला ले आए, राहुल गांधी जी, वो कह रहे अंडर करंट है हमारे फेवर में, ऊपर करंट नहीं है, अंडर है करंट, इसलिए भारतीय जनता पार्टी डेढ़ सौ पार नहीं जाएगी। अब भाजपा कह रही चार सौ पार, मोदी जी भी कह रहे चार जून को चार सौ पार, योगी जी भी कह रहे चार जून को चार सौ पार, राहुल गांधी कह रहे भाजपा डेढ़ सौ के अंदर, और akhilesh yadav कह रहे चार सौ पार नहीं चार सौ हार। अब चार सौ हार का भी मतलब अगर akhilesh yadav की बात देखें और राहुल गांधी की बात देखें तो अंक गणित वही है। राहुल गांधी कह रहे डेढ़ सौ के अंदर, akhilesh yadav कह रहे चार सौ हारेंगे तब भी डेढ़ सौ बचती हैं सीटें, एक सौ पैंतालीस छियालीस। ये स्थिति है आज जब प्रथम चरण का मत चुनाव में प्रचार का दौर समाप्त हो गया। किसकी बात सही होगी? राम जी की कृपा किसके ऊपर बरसेगी वोट बनकर? राम जी किसका बेड़ा पार करेंगे? भाजपा के दावे में कितनी सच्चाई है चार सौ पार में, और राहुल गांधी के इस दावे में कितनी सच्चाई है? उन्हें अपनी पार्टी की सीटें नहीं पता, लेकिन भाजपा की वो कह रहे मैंने पता लगा ली है डेढ़ सौ के अंदर आने वाली है। बोले पंद्रह दिन पहले एक सौ अस्सी आ रही थी, अब तीस और घट के डेढ़ सौ बची है। नजूमी भी हैं, प्रियंका गांधी से पूछो कितनी सीट आएंगी कांग्रेस की, तो वो कहती मैं ज्योतिषी नहीं हूं। भाजपा की कितनी सीट आएंगी तो भाई बहन दोनों को पता है, वहां दोनों नजूमी है, लेकिन कांग्रेस की सीट पूछो तो कहते हम ज्योतिषी थोड़ी ना है। ये उलटमासी है, यही लोकतंत्र की रोचकता है। हमारे साथियों ने एक रिपोर्ट तैयार की है इस पूरे घटनाक्रम पर। पहले उस रिपोर्ट को देखिए, फिर मेहमानों से परिचय कराएं और फिर समझने की कोशिश करेंगे कि रामलला के मस्तक पर surya tilak और उसके बाद राज तिलक के लिए परसों होना है मतदान, कौन कहां खड़ा है आज की शाम। पहले रिपोर्ट देखिए।
हम भी surya tilak में हमारे मोबाइल के किरण भेज रहे हैं। मेरे साथ बोलिए जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम।
अद्भुत, अविश्वसनीय और अलौकिक आगोश में ये वो अयोध्या है जो भव्य, दिव्य और नव्य राम मंदिर बनने के बाद अब अद्भुत रामनवमी के रंग में रंगी है। ऐसी रामनवमी जो सदियों के इंतजार के बाद आई है। ऐसा राम मंदिर जहां खुद सूर्य ने तिलक लगाया है। रामनवमी के खास मौके पर अयोध्या के राम मंदिर में उस वक्त अद्भुत नजारा देखने को मिला जब राम मंदिर के ललाट पर surya tilak किया गया। बदली हुई अयोध्या में ये नजारा हर किसी को भक्ति से भाव विभोर कर देने वाला था। और जैसे ही भगवान राम का surya tilak हुआ, देश और दुनिया की परिधि में ये दृश्य तैर गया। खुद पीएम मोदी भी इस पल के गवाह बनने से खुद को नहीं रोक सके और तो और सैकड़ों लोगों को भी अपने अंदाज में इस समय का साक्षी बना दिया।
प्रणाम कर रहे हैं। हम भी surya tilak में हमारे मोबाइल के किरण भेज रहे हैं। मेरे साथ बोलिए जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम। सब लोग भले दिखाई नहीं देगा लेकिन आप करें, प्रभु राम को surya tilak हो रहा है तब हमारे मोबाइल फोन से भी प्रभु राम को हम प्रणाम कर रहे हैं। हम भी surya tilak में हमारे मोबाइल के किरण भेज रहे हैं। मेरे साथ बोलिए जय श्री राम, जय श्री राम। प्रभु राम के जन्मोत्सव को हम सबने यहां से उसमें शरीक होकर के आज जब सूर्य देवता स्वयं प्रभु राम जी के जन्मदिन को मनाने के लिए अयोध्या की धरती पर किरण के रूप में उतर रहे हैं, पूरे देश में एक नया माहौल है। और ये प्रभु राम का बर्थडे पांच सौ साल के बाद आया है, जब वो अपने निज घर में बर्थडे मनाने का सौभाग्य मिला है।
पाँच सौ सालों के लंबे इंतजार के बाद रामलला का मंदिर बनने के बाद पहली बार यहां रामनवमी मनाई गई है। रामनवमी के दिन दोपहर के समय सूर्य की किरणें रामलला के मस्तक पर पड़ी। करीब चार मिनट तक इस चकाचौंध ने हर किसी की आंखों को खुशी से चमका दिया।
लगभग पाँच सौ वर्षों के उपरांत मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम की पावन जन्मभूमि पर उनके पावन जन्म जन्मोत्सव का कार्यक्रम उत्साह और उमंग के साथ आयोजित हो पा रहा है। रामनवमी के भी इस पावन अवसर पर सभी सनातन धर्मावलंबियों को, प्रदेशवासियों को मैं हृदय से बधाई देता हूं।
इधर चुनावी सीजन में बीजेपी जहां हर मंच से राम मंदिर के मुद्दे को जोर शोर से उठा रही है, तो वहीं विपक्षी खेमा इस मुद्दे पर मौन है। दो हज़ार चौबीस के चुनावी रण में राम मंदिर, राम राज्य और राष्ट्रवाद का रंग घुला है। कांग्रेस कह रही है कि ये सियासी मुद्दा नहीं है।
उन्होंने हमेशा जनता को सर्वोपरि रखा, जनता की सेवा करी, इसीलिए आज भी हम भगवान राम को पूजते हैं। इस देश ने सत्ता को कभी नहीं पूजा है, इस देश ने हमेशा सत्य को पूजा है।
रामनवमी को जो कोई कुछ लोगों ने पेटेंट कर लिया है, उनकी बपौती नहीं रामनवमी। रामनवमी करोड़ों लोग हजारों वर्ष से मनाते चले आ रहे हैं और एक राम मंदिर नहीं, हजारों राम मंदिर इस देश में हैं ऑलरेडी। और इसमें तो उन्होंने सब अधूरा प्राण प्रतिष्ठा वगैरह की है, सारे जगतगुरु शंकराचार्य इसके विरोध में थे। ये ठीक नहीं है, अशुभ हुआ है और ये इनके लिए वो घातक होगा। भगवान राम इनको दंड देंगे।
बहरहाल रामनवमी, राम मंदिर और राजनीति दो हज़ार चौबीस के चुनाव की बिसात। अब इस मुद्दे को देखें तो राजनीतिक दल अपने अपने तरीके से इस पर तकरीर कर रहे हैं। वहीं चुनाव से पहले अयोध्या में भगवान राम के surya tilak पर भी सियासी संग्राम होना तय है। ऐसे में सवाल यही है कि अयोध्या में तो हो गया भगवान राम का surya tilak, दो हज़ार चौबीस में किसका होगा राज तिलक?
आज surya tilak हुआ रामलला का और परसों वोट पड़ेगा इस बात के लिए कि राज तिलक किसका होगा, देश की सरकार पांच साल के लिए कौन चलाएगा, किसके माथे पर इस देश की जनता जनार्दन विजय का रोली चंदन लगाएगी। मेहमानों साहब का परिचय करा दें। आनंद दुबे हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, आनंद जी का स्वागत है। माँ यति चेतनानंद हैं, हिंदू धर्म गुरु माँ यति चेतनानंद का स्वागत है। नावेद शिकोह हैं, राजनीतिक विश्लेषक, नावेद शिकोह जी का स्वागत है। प्रोफेसर सुशील पांडे हैं, चुनाव विश्लेषक, सुशील जी का बहुत बहुत स्वागत है। नावेद जी, आपसे बात शुरू करूंगा।
दो बातें समझ में आ रही हैं। एक, भारतीय जनता पार्टी का जो एम वाई फैक्टर है, जो सबसे प्रभावशाली फैक्टर है उसका, आ, मोदी प्लस योगी फैक्टर, उनकी कोई जनसभा, कोई पब्लिक अपीयरेंस ऐसी नहीं जिसमें राम मंदिर का विषय एट लेंथ उन्होंने डिस्कस नहीं किया हो। कोई जनसभा ऐसी नहीं, न मोदी जी की न योगी जी की। राम, राम मंदिर, अयोध्या धाम उनके साथ चल रहे हैं। दूसरी ओर विपक्ष है जो कह रहा कि जी जब अखबार वाले, टीवी वाले पूछे अयोध्या पर तो कहते ये कोई मुद्दा है, लेकिन ये जरूर बोल देते हैं कि हजारों राम मंदिर हैं, कोई ऑलरेडी कोई खास मंदिर नहीं है। आज सूर्य तिलक हुआ, परसों से राज तिलक शुरू होना है आठ चरणों में। कल पहले चरण का, परसों पहले चरण का राज तिलक है। भाजपा कह रही है चार सौ पार। राहुल गांधी, akhilesh yadav दोनों अपनी सीटें कितनी आएंगी ये उनको नहीं पता, लेकिन ये वो कह रहे हैं कि भाजपा को हमको पता लगा है, अंडर करंट को जो हमने मापा है तो अभी समझ में आ रहा है कि डेढ़ सौ के अंदर आ रही है भाजपा। नवश्य को
जी देखिए, प्रभु का प्रसाद जो होता है, भगवान का जो प्रसाद होता है, वो इसमें किसी की मनाही नहीं होती है। प्रसाद सामने है, मैं ले लेता हूं और आप नहीं लेते हो तो इसमें आपकी कमी है। मैं प्राप्त, कोई मनाही नहीं है कि अमिताभ जी नहीं उठाएंगे और नवेशी को उठा लेंगे। ये तो प्रसाद है ना। पांच सौ साल के इंतजार के बाद में तीन बड़े मामले सामने आए। पांच सौ साल के इतिहास के बाद में भारत के सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला किया कि राम जन्मभूमि राम जन्मभूमि है और उस पर मंदिर बन सकता है। ये एक बड़ा ऐतिहासिक फैसला था। उसके बाद एक बड़ा भव्य आयोजन हुआ। ये भी देश का एक ऐतिहासिक आयोजन रहा जिसमें प्राण प्रतिष्ठा हुई, राम मंदिर बना और भव्य और दिव्य राम मंदिर बना, जिसमें पूरी दुनिया और पूरे देश का सनातनी हिंदू आ, खुश था। और तीसरा आज का मामला है कि प्रभु राम के सूर्य तिलक हुआ। अब ये तीनों चीजें, तीनों ऐतिहासिक क्षण जो है, इस पर हम खुश हो लें और आप खुश ना हो तो जो खुश होगा, जो सूर्य आ, जो तिलक के ऊपर जो खुश होगा उसको राज तिलक मिलेगा, उसका राज तिलक होगा। अगर ये तय हो गया है और हम खुश हो लेते हैं, दूसरा खुश नहीं होता है, या दूसरा खुश हो लेता है, हम खुश नहीं होते हैं, ये सारी चीजें मन की खुशी के ऊपर है।
जी
और भारत की जनता ये देख रही है कि पांच सौ साल का जिसको इंतजार था, इस देश के सनातनी देख रहे हैं कि हमें इंतजार था, हमारा रोम रोम ये कहता था कि अयोध्या में भगवान राम की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर बने। ये कई पीढ़ियां इंतजार कर रही थी, न्यायालय ने फैसला किया, फिर ये भव्य राम मंदिर बना और उसमें सरकार का भी सपोर्ट रहा। जाहिर सी बात है कि कई मायने होते हैं, पूरी अयोध्या नगरी जो है वो उसका विकास की राह तय कर दी गई, अच्छे इंतजाम हुए, सुरक्षा की बेहतर व्यवस्था हुई और उसके बाद आज का आयोजन हुआ।
जी ठीक
तो एक साइंटिफिक चीजों से भी जुड़ा था। इस बात को मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि जब राम मंदिर के निर्माण की रूपरेखा तैयार हो रही थी, उसी वक्त प्रधानमंत्री ने ये प्रस्ताव और ये सलाह और ये आग्रह किया था कि रामनवमी के, के, के दिन इस तरह से श्री प्रभु राम के सूर्य इस तरह से एक सूर्य किरण तिलक लगे और उसके लिए बाकायदा साइंटिफिक तरीके से उन्होंने एक व्यवस्था बनाई और आज उसको देखकर और उससे उसके दर्शन कर कर लोग प्रसन्न है। अब आप प्रसन्न हो के राज तिलक अपना करा लीजिए, आप प्रसन्न ना होकर राज तिलक मत कराइए।
ठीक
भाई ये तो विपक्ष ज्यादा खुश हो जाता तो वो शायद जनता प्रभावित हो जाती, क्योंकि जनता ये चाहती।
ठीक है, ठीक है नावेद बाबू, ठीक। मैं सुशील जी के पास सुशील जी के पास चलूं। जी बिल्कुल, दो चीजें हैं। एक तो भारत का सामान्य व्यक्ति जिसकी आत्मा आह्लादित है, जिसका रोम रोम आनंदित है, और दूसरा मान लीजिए आप उतने राम में नहीं भी हो तो भी भारत के विज्ञान की क्षमता को प्रणाम करिए। हमने सूर्य के समस्त ताप को संग्रहित करके, उसकी समस्त ऊष्मा और आभा को संग्रहित करके रामलला के विग्रह के ललाट पर लाकर केंद्रित कर दिया चार मिनट के लिए। छोटी बात है, अपने घर में करके देख लो, नहीं तो कांग्रेस पार्टी अपने मुख्यालय में करके देख ले। अगर बच्चों का खेल हो तो खड़गे जी का surya tilak करा के देखो एक दिन, अभी तो टाइम है, कल खड़गे जी का surya tilak करा लो पार्टी ऑफिस में, अंदाज तो लगे। राहुल जी का भी हो सकता है, वो भी तेजस्वी है, और तेजस्वी यादव अपना करा ले, वो तो खुद ही तेजस्वी है, तब भी पता लगे। खैर सुशील जी, एक विषय और जुड़ता है कि राहुल गांधी ने कहा कि भाई पंद्रह दिन पहले मेरे पास सूचना आई थी कि एक सौ अस्सी सीट बीजेपी जीत रही है, लेकिन अब आज सूचना आई है सुबह सुबह नौ बजे, आज जब वो यहाँ गाजियाबाद आए थे, वो और अखिलेश जी एक पांच तारा होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, तो उनका अब जो सूचना आई है अंडर करंट की, वो बता रही है कि अब एक सौ पचास के अंदर जा रही है बीजेपी।
जी जी अमिताभ जी।
मैं समझना ही चाह रहा हूं, एक सौ अड़तीस साल पुरानी हो गई कांग्रेस। कितनी? एक सौ अड़तीस साल। अपने जीवन के एक सौ अड़तीस साल के सफर में सबसे निचले बिंदु पर इस वक्त है कांग्रेस, इससे नीचे कभी नहीं गई। चवालीस और बावन, ठीक, चौदह में चवालीस और इसमें बावन।
उनको अपनी पार्टी का अंडर करंट ओवर करंट नहीं समझ आ रहा कि कौन सा करंट कहां जा रहा है। लेकिन भाजपा के लिए आज उन्होंने एक संख्या बताई कि डेढ़ सौ के अंदर रहने वाली है, बोले मैंने कह दिया फाइनल, और akhilesh yadav ने भी उसमें मोहर लगा दी। भाजपा वाले कह रहे हैं चार सौ पार। आप तो इसका गुणा भाग करते हो चुनाव का, वोट का, आपको क्या समझ आ रहा है?
हाँ अमिताभ जी, यह तो राहुल जी को भी पता है कि चार जून को जब वास्तविक परिणाम आएगा तो वास्तव में क्या संख्या होने वाली है। लेकिन अमिताभ जी देखिए, एक महत्वपूर्ण विषय है कि भारत में जो आज सामाजिक बदलाव आ रहे हैं, अभी आपने एक बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न आज उठाया कि रामलला का जो सूर्य अभिषेक हुआ है, किस प्रकार से बाईस जनवरी के बाद भारतीय समाज में जो चेतना आई है और इसका जो भी राजनीतिक परिणाम सामने आने वाला है अमिताभ जी, निश्चित रूप से यह बहुत चौंकाने वाला होगा, क्योंकि यह केवल देखिए कोई धार्मिक मुद्दा नहीं था, यह एक राष्ट्रीय स्वाभिमान का मुद्दा था। और निश्चित रूप से यह एक सामाजिक आंदोलन तो था, लेकिन इसका नेतृत्व कुछ राजनीतिक दलों ने किया, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने इसके लिए काफी लंबा प्रयास किया। तो निश्चित रूप से अमिताभ जी देखिए, इसका असर तो चुनाव में दिखने वाला है और लोग इतने आह्लादित हैं और उसका परिणाम भी आपको जगह जगह दिखाई दे रहा है। लेकिन दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा है अमिताभ जी कि राम राज्य की जो संकल्पना है, इसके आगे का जो संदेश है, जो आपने कहा कि कैसे रामलला के सूर्य अभिषेक उनका हुआ, उनके माथे पर तिलक लगा है, तो कैसे हमारा जो राष्ट्र निर्माण का सपना है वह ज्यादा महत्वपूर्ण है कि आज भारतीय जनता पार्टी जो संदेश दे रही है, आज प्रधानमंत्री जी ने भी जो संदेश दिया कि हम कैसे राम राज्य की ओर जा रहे हैं, कैसे देश हमारा आह्लादित है, कैसे जो अलग अलग संस्कृतियों के बीच हम बेहतर संवाद स्थापित करेंगे और कैसे हम एक अपने राष्ट्र निर्माण को आगे बढ़ाएंगे, यह संदेश अमिताभ जी बहुत महत्वपूर्ण है आज का। और आज पांच सौ वर्षों बाद ऐसा अवसर आया और देश की जनता भी इसको महसूस कर रही है कि कैसे एक जो सांस्कृतिक संघर्ष था इतना लंबा, वह कैसे अंत में एक भारतीय समाज को आह्लादित कर रहा है।
ठीक पांडे जी, ठीक बात है, लेकिन ठीक है ठीक, लेकिन इसी भारतीय समाज में एक समाजवादी पार्टी के बड़े नेता का मैं वक्तव्य सुन रहा था जिन्होंने कहा कि क्या हो गया भाई, हजारों राम मंदिर ऑलरेडी हैं, हजारों राम मंदिर ऑलरेडी हैं, एक मंदिर और तो क्या।
तो निश्चित रूप से अमिताभ जी इसका परिणाम दिखा। अमिताभ जी इस पर तुलसीदास जी ने पहले इसका समाधान कर दिया समस्या का।
अब
उन्होंने लिखा है कि जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। तो अलग अलग दृष्टिकोण है, अलग अलग तरीके से इसको देखने और समझने वाले लोग हैं अमिताभ जी।
ठीक जी, दृष्टि और कोण सबकी आजादी रहती है पौने पांच साल। सुशील पांडे जी, क्या पांचवें साल जनता दृष्टि भी नाप देती है, कोण भी नाप देती है।
जी
क्या नहीं बदल नहीं दी, नाप देती है, नाप के दस्तखत करके मेजरमेंट लिख के हाथ में थमा देती है कि ये तुम्हारी दृष्टि और ये तुम्हारा कोण, जेब में रख लो।
दोनों बदल देती है, दोनों बदल देती है।
पौने पांच साल ये चलता है ए एन आई पर, दृष्टि और कोण, और टीवी पे। पांचवें साल तो रिजल्ट आ जाता है।
तब केवल एक ही दृष्टिकोण चलता है, कश्मीर से कन्याकुमारी, असम से गुजरात तक, वो भारत के सामान्य जन का दृष्टिकोण, जनता जनार्दन का दृष्टिकोण। ये ध्यान रखिए। हमने बड़े बड़े लाट साहबों को दुर्दिनों में अकेले प्रलाप करते देखा है इसी जनता जनार्दन के कोप से। इंदिरा गांधी, विद्याचरण, बंसी लाल, संजय गांधी, ओम मेहता सब इकट्ठे तो हारे थे। जनता ने कोण भी नाप दिया था, दृष्टि भी नाप दी थी, और मोहर लगा कागज हाथ में दे दिया तो बोले जाओ खेलो। वो भी कहते थे फॉर के क्या है भाई, हम समझ रहे हैं। खैर, यतीमा एक विषय उठता है कि जब भी मंदिर से जुड़ी कोई बात आती रही, मैं पिछले छियासी से सेवन से समझ लीजिए इस विषय को देख रहा है एक पत्रकार के नाते, हमेशा कुछ दलों और कुछ नेताओं ने एक स्टीरियोटाइप तर्क जुटा लिया, भाई इससे क्या होगा मंदिर से, और ये नहीं हुआ, वो कल्लू की भैंस गायब हो गई, वो नहीं मिली, दिस नहीं हुआ, दैट नहीं हुआ, पुलिया नहीं बनी, डंपर नहीं आया, चापाकल नहीं लगा, आदि आदि। ऐसे ही प्रलाप सोमनाथ के समय भी हुआ था, जब राजेंद्र बाबू वहां गए थे। वो प्रसंग तो लंबा है कि नेहरू जी और उनके बीच में क्या ऐतराज थे, नेहरू वहां नहीं चाहते राजेंद्र बाबू जाए, लेकिन वो गए थे। तो उन्होंने जब अपना भाषण दिया था, उस भाषण में इस मूर्खतापूर्ण प्रलाप का उत्तर दिया था। उन्होंने कहा था नहीं, सोमनाथ की, नावेद भाई आप भी सुनिएगा सुशील जी, सोमनाथ की प्राण प्रतिष्ठा से ज्यादा फसल पैदा होने लगेगी, बोले ऐसा मैंने कहने आया, फैक्ट्री ज्यादा उत्पादन करेगी ये भी कहने नहीं आ रहा, लोगों की इनकम बढ़ जाएगी ये भी नहीं कह रहा, लेकिन हां सोमनाथ की प्राण प्रतिष्ठा से देश का आत्मबल बढ़ेगा, will power बढ़ेगी और हीनता ग्रंथि से मुक्त होगा देश। और कोई भी देश तब तक समृद्ध नहीं हो सकता, तब तक सशक्त नहीं हो सकता जब तक हीनता ग्रंथि से बंधा हुआ है। मैं यही तर्क राम मंदिर के लिए देता हूं। राम मंदिर इसलिए जरूरी था। आज रामलला के माथे पर surya tilak, ये भारत के आत्मसम्मान का जय घोष है। यतिमा
जी बिल्कुल अमिताभ जी। अमिताभ जी देखिए, आज भी जिस तरीके से वक्तव्य आया है कि हजारों राम मंदिर हैं, हजारों राम मंदिर हैं, हजारों जगह राम मंदिरों की प्राण प्रतिष्ठा की गई है भारत में। भारत में क्या, बहुत सारे विदेशी ऐसी जगह हैं जहाँ राम मंदिर का राम मंदिर बने हुए हैं और राम राम जी की पूजा होती है, लेकिन अयोध्या उन सबसे अलग कर कर देखनी चाहिए। यही उद्दंडता और यही अवहेलना सनातन संस्कृति के प्रति आज उनको हाशिए पर लाकर खड़ा करती है। सपा ने यहाँ शासन किया उत्तर प्रदेश में, लेकिन सपा हाशिए पे खड़ी हुई है, सपा दोबारा लौटकर नहीं आई, दो दशक बीत गए। अब दूसरा टेन्योर था योगी जी का, तो ये स्थिति रही। राहुल गांधी जी भी इसी अवहेलना के शिकार हुए, उन्होंने लगातार राम मंदिर के खिलाफ बोला, जब न्योता आया उसको ठुकराया, और यही एडमेंसी, यही एरोगेंसी जनता देख रही है कि किस तरीके से जहां भारत का मन जुड़ा हुआ है, जहां भारत की आत्मा है, जहां से रीढ़ की हड्डी सीधी हुई है, उसकी अवहेलना लगातार ये लोग कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव तो पड़ने वाला है। और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जनमानस तय कर देगा कि किसका राज तिलक होने वाला है। आज जो कुछ भारत में हुआ है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी ये सरल नहीं है और वैज्ञानिक उत्थान का भी ये परिचय देता है। चार मिनट के लिए सूर्य की किरणों को केंद्रित कर देना, मर्यादा पुरुषोत्तम राम के माथे पर, ये बाल पर उनके, ये तय करता है कि आज से सनातन का पराक्रम और पौरुष और बढ़ेगा, क्योंकि जब कोई भी समाज हीनता से हीनता की ग्रंथि को छोड़कर आगे बढ़ना प्रारंभ कर देता है, तो ये तय हो जाता है कि वो अपने स्वाभिमान की लड़ाई के लिए उठकर खड़ा हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि आज बहुत बड़ा दिन है, रामनवमी की सबको शुभकामनाएं हैं, और ये एक ऐसा ऐसा युग परिवर्तन होगा जिसको पूरा विश्व देखने वाला है।
जी
भारत का स्वाभिमान आज से जागृत हुआ है, क्योंकि सूर्य तो वैसे भी ऊर्जा के केंद्र है, ऊष्मा के केंद्र है। सूर्य के सूर्य की बिना तो कोई जीवित नहीं रह सकता, हम कल्पना भी नहीं कर सकते सूर्य की बिना जीवन की।
जी
तो और सूर्यवंश के राजा राम को आज स्वयं उनके पूर्वज सूर्य ने तिलक किया है।
जी ठीक बात,
हम जब पूजा करते हैं उसमें भी पितरों को स्थान प्रमुखता से देते हैं, तो आज स्वयं सूर्य ने तिलक किया है, तो निश्चित रूप से सनातन का परचम अब लहराने वाला है।
ठीक बात, ठीक बात यतिमा, बिल्कुल आपने ठीक बात कही। मैं आता हूं दोबारा आपके पास, यतिमा भी रुकना होगा, मैं दोबारा आता हूं।
और ये
आनंद दुबे जी के पास चलूंगा, भारतीय जनता पार्टी के पास। आनंद जी, प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं चार जून को चार सौ पार, योगी जी कह रहे हैं अस्सी देगा आधार, एन डी ए चार सौ पार। राहुल गांधी कह रहे हैं कि भाई मैंने अंडर करंट को नापा है और उससे ये रिजल्ट आया है कि भाजपा एक सौ पचास के अंदर रह रही है। akhilesh yadav कह रहे हैं कि भाजपा चार सौ सीटें हार रही है, यानी वो भी लगभग वही बता रहे हैं कि डेढ़ सौ जीत रही है। कुल सीटों में से चार सौ घटा दो डेढ़ सौ के लगभग बचती है। ये तो बहुत भारी उलट फेर है आंकड़ों में।
देखिए अमिताभ जी, मैं आपके इस प्रश्न का सबसे अंत में जवाब दूं।
<laughs> ठीक,
अभी मैंने कई पॉइंट नोट किए हैं, पहले उनका जवाब दे देता हूं।
हाँ जी
और मेरी आवाज इको करिए, थोड़ा ठीक कराइएगा,
जी भैया जरा देखो जी
ठीक है। हाँ देखिए, सबसे पहले तो सबको रामनवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं।
और मैं अपनी बात यहां से आवाज कट गई अमिताभ जी, मेरी आवाज कट गई, मुझे आवाज
नहीं आ रही आवाज, आ रही आ रही आ रही आ रही भाई, आ रही है।
मुझे मुझे सुनाई नहीं दे रहा है कुछ।
हाँ, आपकी आवाज वैसे आ रही है यहां बिल्कुल साफ। जी
हेलो
जी आ रही है आवाज आनंद जी,
हेलो,
आवाज आ रही है, बिल्कुल बढ़िया आवाज आ रही है भैया
आवाज आ रही है आपको?
जी, आ रही है, बिल्कुल साफ आवाज आ रही है, बढ़िया।
हाँ, देखिए अमिताभ जी, सबसे बड़ी बात यह है कि भगवान राम का आज जो surya tilak हुआ है वो सनातन सत्य है और पांच सौ साल की प्रतीक्षा का वो प्रकाश था जो आज पूरे देश ने देखा है, जिसकी जिक्र आदरणीय प्रधानमंत्री जी। लेकिन दुख की बात यह है कि इस प्रकाश को जिसको पूरा देश महसूस कर रहा है उसको अभी भी विपक्ष में बैठे लोग महसूस नहीं कर पा रहे और लगातार इस तरह का बयान दे। विभीषण ने भी जो है रावण को समझाया था और कहा था, तात राम नहीं नर भूपाला, भुवनेश्वर कालहुकर काला, ब्रह्म अनामय अज भगवंता, व्यापक अजित अनादि अनंता। तो रावण को भी यह बात समझ नहीं आई। उसी तरह हमारे देश में विपक्ष को भी यह बात नहीं समझ में आ रही है। आज भी वो, आप राम गोपाल जी का बयान सुनिए, कह रहे हैं हजारों राम मंदिर, हम तो कह रहे हैं हजारों नहीं है, लाखों की संख्या में राम मंदिर है और हर जगह प्रभु हैं, कण कण में प्रभु हैं। लेकिन अयोध्या का विशेष महत्व है, उस महत्व को आप देखना नहीं चाह रहे। अब मैं दूसरी चीज पे आ रहा हूं। आपने कहा था एम वाई फैक्टर की बात। देखिए, राजनीति में एक M Y factor Samajwadi party के समय में चलता था। उस एम वाई फैक्टर से क्या हुआ, उत्तर प्रदेश में दंगा होता था, उत्तर प्रदेश में आतंकवाद पनपता था, उत्तर प्रदेश में गुंडागर्दी फैलती थी। लेकिन जैसे ही दो हज़ार चौदह और सत्रह आया तो एम वाई फैक्टर की जगह राजनीति में एम वाई कैरेक्टर आ गया। फैक्टर हट गया, कैरेक्टर आ गया। कैरेक्टर क्या, मोदी कैरेक्टर, योगी कैरेक्टर। तो दंगा खत्म हो गया, हिंसा खत्म हो गई, गुंडागर्दी खत्म हो गई, विकास होने लगा, गरीबों को आवास मिलने लगा, एल पी जी के कनेक्शन मिले, शौचालय बनने लगा, एक्सप्रेसवे बनने लगी, ट्रेनें अच्छी होने लगी, तमाम चीजें। तो ये अंतर है फैक्टर में और कैरेक्टर में। इसीलिए हम कहते हैं मोदी की गारंटी, और जो संकल्प पत्र लेके आए हैं उसमें उसको हमने मोदी की गारंटी का नाम दिया है।
अब आता हूं मैं राहुल गांधी जी के जवाब। राहुल गांधी जी कह रहे हैं कि डेढ़ सौ आएगी, पंद्रह आएगी, बीस आएगी, ये तो अपने राहुल गांधी जी का विवेक है और उनके विवेक को जो है पूरा देश देख चुका है, पूरा देश उनके विवेक का अध्ययन कर चुका है। अच्छा, थोड़ी बहुत जो विवेक छिपा हुआ था उनकी जो बहन है प्रियंका गांधी, उन्होंने भी अपने विवेक का प्रदर्शन पिछले पांच दस वर्षों में उत्तर प्रदेश में कर दिया, तो जो मुट्ठी बंद थी वो भी खुल गई। अब पूरे प्रदेश, पूरे देश को पता चल चुका है कि ये जो दोनों भाई बहन हैं, इनके सोचने की क्षमता क्या है। सारे ओपिनियन पोल अभी तक जितने भी आए वो सब भारतीय जनता पार्टी को कोई तीन सौ सत्तर दे रहा है, कोई तीन सौ तिरानवे दे रहा है, कोई तीन सौ अस्सी दे रहा है, कोई तीन सौ अड़तालीस दे रहा है, मतलब ये। लेकिन हम अब भी कह रहे हैं भाजपा तीन सौ सत्तर के पार, भारत और एन डी ए चार सौ के पार। ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमने इस देश में जो कहा वो किया और जो किया उसके आधार पे जनता का समर्थन हासिल किया और आज उसी समर्थन के दम पे हम ये कह रहे हैं कि अब की बार चार सौ पार।
ठीक, चार सौ, ठीक जी,
और अमिताभ जी, एक अंत चीज कि हम जिस कॉन्फिडेंस के साथ ये बात कह रहे हैं ना, हमने ऐसे नहीं कह रहे, यूं ही नहीं ये तर्जे सुखन आया है, यूं ही नहीं ये तर्जे सुखन आया है, पांव दाबे हैं बुजुर्गों के तो फन आया है।
फना है, ठीक, बहुत
तो हमने जनता की सेवा की है, तब हमें ये कॉन्फिडेंस आया है।
अच्छा शेर है जी, ठीक है आनंद, अभी रुकना होगा भाई, अच्छे, लेकिन शेर बहुत प्यारा है। मैं नावेद शिकोह के पास आज चलता हूँ। एक बुनियादी बात जो कहीं मतलब अभी चर्चा में आई नहीं, लेकिन मेरे मन में अभी अचानक से स्ट्राइक की। सब लोग कहते हैं और ठीक भी कहते हैं, सब कहते हैं तो ठीक भी कहते हैं, दोनों बातें नावेद, कि राम सबके हैं। कांग्रेसी कहते हैं भाजपा का कॉपीराइट नहीं, यस ये भी सच है, किसी का कॉपीराइट नहीं, क्योंकि जब भाजपा कांग्रेस कोई नहीं थी तो राम थे, और जब कोई नहीं रहेगी तब भी राम रहेंगे। लेकिन भाई देखिए नावेद शिकोह तक आवाज नहीं जा रही, सुशील जी आपको आवाज आ रही है ना, तो ये प्रश्न आपके लिए हो जाएगा।
जी जी अमिताभ जी,
हाँ हाँ, मैंने एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं देखा विपक्षी दल का बड़ा नेता, छोटों की नहीं पता, बड़ा नेता, जिसने रामलला के इस विग्रह की, गर्भगृह के किसी चित्र को फॉर खुद ना डाला, फॉरवर्ड भी किया हो कभी बाईस जनवरी से आज तक। रामनवमी की शुभकामनाएं, लेकिन रामलला का चित्र न चला जाए गलती से कहीं ना। ये क्यों? करंट लगता है। फिर मंच पर जाओगे तो कहोगे राम सबके हैं, हमारे डबल हैं, भाजपा के हाफ हैं। ये ढाबे पे बैठे हो क्या? हाफ प्लेट ले आओगे फुल प्लेट ले आओ?
जिसने कि हाफ प्लेट राइस देना, वो मजाक समझ लिया है।
जी।
रामलला का चित्र अपने Twitter अकाउंट पर, Facebook पर, इंस्टा पर, टिंस्टा पर डालने में आपको क्या समस्या है सुशील पांडे? चाहे कांग्रेस हो, चाहे आर जे डी हो, चाहे ए, ममता जी हो, कोई हो, आम आदमी हो, कोई हो।
हाँ अमिताभ जी देखिए, जी अमिताभ जी देखिए, जो आपने प्रश्न पूछा, पहला तथ्य मैं आपको बताऊं कि मैंने अपने अध्ययन में देखा कि साठ से अधिक देशों में दुनिया के रामलीलाएं होती हैं। दूसरा महत्वपूर्ण तथ्य है कि दुनिया के कई देशों में भगवान राम के नाम पर अयोध्या नगर है और दुनिया के अलग अलग देशों में अलग अलग संस्कृतियों में, देखिए इंडोनेशिया में पूरी तरह से वहां राममय निर्मित।
नहीं नहीं, इंडोनेशिया छोड़ो भाई पांडे जी, अभी यहीं रहो, इंडोनेशिया छोड़ो।
मैं, मैं
मूल विषय मेरा इतना, राम मंदिर के चित्र से परहेज क्यों, सिर्फ विषय इतना है
हाँ अमिताभ जी, यहाँ पर परहेज इसलिए है लोगों को क्योंकि इनको लगता है कि किसी एक खास पार्टी ने भगवान राम पर अपना प्रभाव स्थापित कर लिया है, उनके विचारों पर, और इस पूरे मंदिर आंदोलन से जुड़ने के कारण कई विपक्षी दलों को लगता है कि हमारा जो वोट बैंक है वो कहीं न कहीं से नाराज हो सकता है और कहीं न कहीं हमें नुकसान हो सकता है।
जी।
जबकि अमिताभ जी वास्तविकता यह है कि जब पूरी दुनिया में भगवान राम की चर्चा है।
ठीक ठीक <coughs> ठीक है, ठीक है। नावेश को आवाज आ रही है आप तक? अच्छा, देख पाएंगे। यति मां, मेरी चिंता इसके आगे की है। कल मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि मुक्त होगी, परसों विश्वेश्वर महादेव ज्ञानवापी में मुक्त होगा, वहां भी भव्य दिव्य और नव्य मंदिर बनेंगे। तो राम, कृष्ण और शिव तीनों को छोड़ना पड़ेगा फिर तो विपक्ष वालों को, नहीं फिर तो तीनों के फोटो से परहेज करना पड़ेगा, नहीं
नहीं अमिताभ अमिताभ जी
तो क्या राम मंदिर की जगह अपने घर की फोटो डालेंगे कि पार्टी दफ्तर की फोटो लगाएंगे रामनवमी पे? देश को रामनवमी की शुभकामनाएं और फोटो अपनी लगा देंगे क्या, या अपने घर की लगा देंगे या पार्टी दफ्तर की?
अमिताभ जी सनातन तो नहीं अमिताभ जी, ये जो धर्मद्रोह था ना, ये जो सन, दोयम दर्जे का नागरिक सनातनियों को बनाकर रखा गया और जिस तरीके से परहेज किया गया, आप बिल्कुल सत्य कह रहे हैं, कहीं भी एक फोटो रामलला विराजमान के विग्रह की आज तक देखने को नहीं मिली है। और लगातार ये दावा किया जाता है कि एक पार्टी विशेष ने राम जी पर अपना कब्जा कर लिया, तो ये ये सत्य नहीं है। सत्य ये है कि एक आंदोलन जनमानस ने खड़ा किया जिसके साथ एक पार्टी विशेष ने अपनी आस्था दिखाई और उसी आस्था से जुड़कर उन्होंने काशी विश्वनाथ की
नहीं नहीं यति मां, ये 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 भी पुरानी बात हो गई, मैं इससे आगे की बात कहता हूं।
जी जी
मान लीजिए मान लीजिए समाजवादी पार्टी का कोई बड़ा नेता रामलला के विग्रह का चित्र डाले और लिखे कि देश को रामनवमी की शुभकामनाएं, तो बीजेपी किस हैसियत से रोक लेगी और किस हैसियत से उनके खिलाफ खड़ी हो जाएगी?
जी
कोई नहीं कर सकता, कौन रोक लेगा आपको?
नहीं अमिताभ जी, वही मैं आपको बता रही हूँ। बात यह है कि काशी विश्वनाथ हो या आ, मथुरा हो, सबसे परहेज इसलिए किया जाता रहा क्योंकि उनको ये डर था कि एक वोट बैंक जिसकी वो राजनीति करते रहे, जिस तुष्टिकरण को का वो पुष्टिकरण करते रहे लगातार, वो खिसक जाएगा। लेकिन वास्तविकता यह है कि भारत के जनमानस ने ये तय किया कि हमें काशी विश्वनाथ भी चाहिए और हमें मथुरा भी चाहिए। ये फोटो भी नहीं लगाएंगे और धर्मद्रोह भी करेंगे। ये उस दिन तय हो गया था जब स्टालिन ने ये बयान दिया था कि सनातन एड्स की तरह है और सनातन का समूल विनाश कर देना चाहिए, और सारे जो नेता थे वो इंडिया अलायंस के, वो उसके पक्ष में खड़े रहे। एक भी बयान एक भी बयान निंदा का नहीं आया। निंदा करने तक की जो लोग क्षमता नहीं कर सकते वो किस हक से और किस अधिकार से फोटो लगाएंगे, किस अधिकार से हम लोगों को शुभकामनाएं देंगे?
ठीक ठीक है ठीक है ठीक जी ठीक है जी ठीक है ठीक ठीक।
शुभकामनाएं प्रेषित करने का अधिकार भी अमिताभ जी उन्हीं लोगों को है जो लोग इस आस्था और विश्वास के साथ खड़े हुए।
नावेद शिको, ठीक, नावेद शिको,
अमिताभ।
मेरा बड़ा आनंद भाई आ रहे, नावेद शिको मेरा बड़ा मासूम सवाल है, इससे मासूम सवाल हो नहीं सकता, इतना मासूम है। रामलला भाजपा के नहीं है अकेले, ओके मान लिया। रामलला भाजपा के पेटेंट नहीं, कतई नहीं, हो भी नहीं सकता। भाजपा पेटेंट का फार्म भरे, मैं खिलाफ खड़ा हो जाऊंगा, ठीक बात। रामलला के मंदिर बनने के बाद से गर्भगृह के उन उन रामलला के नूतन विग्रह का फोटो अपने इंस्टाग्राम पर, Facebook पर, यूट्यूब पर, Twitter पर किसी बड़े नेता ने क्यों नहीं डाला विपक्ष के? खड़गे जी राहुल जी का फोटो डाल रहे, राहुल जी खड़गे जी का डाल रहे, लेकिन रामलला का तो कोई नहीं डाल रहा। क्या
बस
मायावती जी अपना डाल रही, अखिलेश जी अपना डाल रहे, तेजस्वी मछली का फोटो डाल रहे मछली खाते हुए, लेकिन रामलला का तो कोई नहीं डाल रहा। रामलला के फोटो से परहेज क्यों? अस्पृश्यता तो खत्म हो चुकी कानूनन, अब रामलला से छुआछूत कर रहे हो क्या?
हाँ, बिल्कुल परहेज दिखाई दे रहा है। देखिए, इस देश के नागरिक ये चाहते हैं कि राजनीतिक दल कोई भी हो, चाहे वो सत्ता में हो चाहे वो विपक्ष में हो, कम से कम वो जन भावनाओं को समझे, जनता के मन में क्या है, जनता क्या चाहती है उसको समझे। अगर आपको राजनीति करना है तो जनता और आम इंसानों के मन की बात तो समझो। और शायद हमें या किसी को भी विपक्ष से कोई तकलीफ नहीं, हर आदमी चाहता है विपक्ष मजबूत हो ताकि वो सवाल उठा सके जनता के लिए। लेकिन जो बात बहुत ज्यादा नागवार गुजरने लगती है उसको दोहराना पड़ता है। विपक्ष आज की तारीख में इसलिए कमजोर है, जो आपने शुरू में बात कही थी कि अंडर करंट, साफ सच्चाई यह है कि अंडर करंट भी और ऊपर करंट भी राममय माहौल है पूरे देश में, ये सच है। और इस बात को अगर बड़े-बड़े विपक्षी दल नहीं महसूस कर पा रहे हैं तो ये थोड़ी तकलीफदेह बात है कि आप राजनीतिक दल चला रहे हो, देश के सबसे पुराने राजनीतिक दल कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता इस बात को महसूस नहीं कर पा रहे हैं।
नहीं नावेद भाई, एक मिनट एक मिनट एक मिनट नावेद भाई, एक इसमें सप्लीमेंट्री, फिर मैं आनंद जी के पास जाऊं।
समाजवादी पार्टी
मैं बहुत स्पेसिफिक सवाल पूछ रहा हूं। आप राम मंदिर में योगी पूजा कर रहे हैं वो फोटो मत डालो, राम मंदिर में मोदी जी पूजा कर रहे हैं वो फोटो मत डालो, बात समझ में आती है। लेकिन रामलला की पूजा हो रही, आरती हो रही, सूर्य नमस्कार, surya tilak हो रहा, इसकी फोटो भी डालने में आपको तकलीफ है?
नहीं, ये, ये तकलीफ तो वो
आप क्या आप कलियर शरीफ डाल सकते हो, देवा शरीफ डाल सकते हो, चरारे शरीफ डाल सकते हो, अजमेर शरीफ डाल सकते हो, मछली डाल सकते हो, मटन बनाने की विधि डाल सकते हो क्या? लेकिन रामलला की फोटो का विग्रह नहीं आ सकता आपके वॉल पर, क्यों?
ये, ये नेता इस बात का जवाब देते हैं और बड़ी वो गरीब बात है, यही बात समझ में नहीं आती है। मुझे लगता है ये बात उनको समझना चाहिए। हमारा जैसा एक आम नागरिक इस बात को समझता है, देश की करोड़ों जनता समझ रही है इस बात को, उसको विपक्ष नहीं समझ पा रहा। वो जवाब जानते हैं, आपने जो सवाल किया उसका क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि ये प्रभु राम राम लला है, ये वहां क्योंकि अयोध्या में आ, की जो राम मंदिर है जिसका भव्य और दिव्य निर्माण हुआ, वहां का ये कार्यक्रम है, इसलिए हम नहीं। तो कहते हैं मंदिरें तो बहुत है। ये बात इसलिए अजीबोगरीब है कि भैया जन्मदिन तो मेरा एक होता है, जन्मभूमि तो हमारी एक आम इंसान की भी एक होती है। आ, आप ये बताइए कि अगर समुदाय जो है वो क्या है कि कोई तुझसे कहे कि भाई तुम कहाँ क्यों जाते हो, तुम मस्जिद अक्सा की बात क्यों करते हो, तुम्हारे पड़ोस में भी तो मस्जिद है, तुम क्यों इतना पैसा खर्च करते हो, बेतुकी बात होगी ना।
ठीक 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 नावेद भाई, दोबारा मैं आता हूं, मैं आनंद जी के पास चलूं।
हर आदमी की धार्मिक भावनाएं हैं।
भारत में साढ़े तीन लाख से ज्यादा मस्जिद हैं रजिस्टर्ड, जागृत मस्जिद लाइव, ठीक। फिर मथुरा ईदगाह के लिए बवाल क्यों है, ज्ञानवापी मस्जिद के लिए बवाल क्यों है? साढ़े तीन लाख में दो कम भी हो जाए, कहीं और बना लो। हिम्मत है ये प्रस्ताव बोलने की? जो लोग ये कह रहे हैं कि राम मंदिर हजारों है, वो ये बोल बोल सकते हैं कि साढ़े तीन लाख मस्जिदें हैं, छोड़ो दो और, एक विधुनाम बना लेना, एक भरतनाम बना लेना, छोड़ो हटाओ जाने दो उनको, छोड़ दो। नहीं ना, साहस नहीं है, यही संकट है। आनंद दुबे जी, प्रश्न वही, मेरी बात समझ में आती है कि भाई आपको मोदी जी से चिढ़ है क्योंकि आपको चुनाव लड़ना उनके खिलाफ, योगी जी से चिढ़ है, समझ में आता है, राजनीतिक प्रतिस्पर्धा है, दुश्मनी जो मानो, मैं उस बहस में नहीं पड़ रहा। लेकिन जैसे जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा का, वो किसी पार्टी का है क्या? किसी नेता का है क्या?
नूर की एक बूंद है जो सदियों से बहा करती है। राम मंदिर इतना बड़ा अवसर आया, अरबों लोगों ने चित्र अपने उस पर आ, सोशल अकाउंट्स पर रखे क्या, लेकिन मैं भारत के बड़े विपक्षी नेताओं को मॉनिटर किया, किसी ने गलती से भी फोटो नहीं डाली ना। ये अस्पृश्यता क्यों अयोध्या से?
अमिताभ जी, इसके दो तीन कारण हैं। इसका सबसे पहला जो सियासी कारण है वो मैं आपको बता दूं। इसका सियासी कारण यह है कि कांग्रेस हो या समाजवादी पार्टी हो, उनको ये लगता है कि अगर हम अयोध्या के राम मंदिर का भगवान राम के विग्रह की फोटो डालेंगे तो हमारा जो मुस्लिम वोट बैंक है वो हमसे नाराज हो जाएगा और हमको वोट नहीं देगा। एकदम स्पष्ट रूप से बता रहा हूं, इसमें कहीं कोई लुक्का छिपी घुमा फिराव नहीं। जबकि ये कितना, मतलब इनको, इनकी छोटी बुद्धि पर मैं क्या कहूं। इकबाल अंसारी जी भी उसमें गए थे जो मुकदमा लड़ रहे थे, हैं, उनको भी निमंत्रण दिया था, वो भी आए थे। हालांकि अब उन्हीं को पीटने की कोशिश कर रहे हैं वहीं, आप तो देखे ही, वीडियो वीडियो भी आया था। तो एक पहला कारण यह हो गया कि जो संकुचित राजनीति है उसके तहत इनके मन में एक भय है, जिसकी वजह से ये उसकी फोटो डालने से कतरा रहे हैं। ये वही लोग थे जो हमसे पूछते थे, रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे। फिर हमने कहा रामलला हम आए हैं, मंदिर भी बनवाए हैं, तारीख भी बतलाए हैं, न्योता भी भिजवाए हैं, तुमको भी बुलवाए हैं, लेकिन आपने कहा हम नहीं जाएंगे। फिर क्या कहा, कोई जरूरी है आज ही जाएंगे? आज नहीं जाएंगे, यह तो भाजपा का कार्यक्रम है, इसके बाद जाएंगे, परिवार के साथ जाएंगे दर्शन करने। अखिलेश जी ने भी कहा, डिंपल जी ने भी कहा, कांग्रेस पार्टी ने भी कहा, बाकी लोगों ने भी कहा। आज तक किसी कोई गया नहीं वहां, हिम्मत नहीं पड़ी, ये पॉलिटिकल वजह है। अब आइए दूसरा, आचरण वाली दिक्कत है। बचपन से इनको इस माहौल में ढाला ही नहीं गया। अखिलेश जी ने तो कहा था ना, उनका वीडियो है कि मैं पूजा वूजा नहीं करता, मेरा कोई विश्वास नहीं। वीडियो है, Twitter पे पड़ा हुआ है, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, आप देख लीजिए। अब भले कुछ भी कहें, राहुल गांधी जी ने तो चौदह उदय बाद जो है मंदिर वंदिर जाना शुरू किया है, वो भी सीजनल सीजनल हिंदू हैं, इच्छाधारी हिंदू जिसको कहते हैं।
चुनाव के समय इच्छाधारी नाग होते थे ना, उसी तरह इच्छाधारी हिंदू अचानक से मतलब इच्छा से हिंदू बन जाते हैं, धारण कोट के ऊपर जनेऊ चढ़ा घूमेंगे, फिर उधर जाएंगे जब नॉर्थ ईस्ट में तो तुरंत वो क्रॉस वाला लाकेट लटका लेंगे, वो जनेऊ हटाएंगे लाकेट तुरंत, फिर उधर जाएंगे तो टोपी रख लेंगे। तो ये इनका चलता रहता है। अब इसका एक आध्यात्मिक पक्ष भी है। ये तो मैंने दो कारण बताया। प्रभु श्री राम से मिलने जब विभीषण गया है तो वहां जो लोग बानर सेना के लोग थे उन्होंने कहा प्रभु लग रहा है कि कुछ जासूसी करने आया, मिलना ठीक नहीं। तो प्रभु ने कहा है कि निर्मल मन जन सो मोहे भावा पावा, मोहे कपट छल छिद्र न भावा। तो भगवान राम तक वही पहुंच पाएगा जिसके मन में उनके प्रति श्रद्धा रहे, जिनके मन में उनके प्रति प्रेम रहे और जिनका मन निर्मल रहे।
ठीक ठीक जी ठीक ठीक आनंद बाबू जी जी
अब ये नहीं पहुंच पा रहे हैं तो निश्चित रूप से ये प्रभु ही नहीं चाहते होंगे कि ये उन तक पहुंचे।
जी ठीक बात। नावेद को दो तर्क आते हैं, ये बड़ा वैलिड पॉइंट है और ये देश का विषय है, देश इसका उत्तर चाहता। दो तर्क आते हैं, एक धर्म व्यक्तिगत मामला है, हम क्यों फोटो डालें, एक तर्क आता है विपक्ष की तरफ से। नावेद आवाज आ रही है ना?
जी बिल्कुल, आवाज आ रही है।
हाँ, धर्म व्यक्तिगत मामला है, मैं फोटो नहीं डालता। अच्छा जी, अयोध्या में धर्म व्यक्तिगत है, महाकाल में सार्वजनिक हो जाता है क्या? अयोध्या में व्यक्तिगत है, जिसने वीडियो डालो प्राइवेट कर दिया, नहीं अब वहां पब्लिक कर दिया, क्यों भाई? महाकाल में धर्म पब्लिक कैसे हो गया? एक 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 बार रुक जाओ। दूसरा प्रश्न खड़ा होता है, हम दिखावे में यकीन नहीं करते, ओके, लेकिन आप बकरी बना रहे हो, बकरी को प्यार कर रहे हो, फिर वो काटी जा रही है, फिर उसको उबाल रहे हो, पका रहे हो, गूंथ रहे हो, पीस रहे हो, लालू यादव आपको गाइड कर रहे हैं, उसका फोटो बकरी काटने से लेके मैं राहुल और प्रियंका के खाने तक के सारा वीडियो डालना डॉक्टर ने बताया था। अरे भाई जो खा रहे हो खाओ, एक कांटे की मछली, एक चार कांटे की मछली है, ये दिखाने की जरूरत तो नहीं। धर्म तो व्यक्तिगत है, तो खान पान आप क्या खाते हो, ये चौराहे की चीज है क्या नावेद को?
जी बिल्कुल, देखिए जो विपक्ष के बड़े नेता हैं, चाहे उसमें प्रियंका गांधी हो, चाहे राहुल गांधी हो, सोनिया जी हो या akhilesh yadav हो, ये दावा करते हैं कि ये हिंदू धर्म से जुड़े, सनातनी है और पूजा पाठ करते हैं, इनकी पूरी आस्था है और अच्छी बात है। और समय समय पर ये मंदिर जाते हैं और बाकायदा दर्शन करते हैं और उसकी तस्वीरें बाकायदा सोशल साइट पब्लिक डोमेन पे डालते हैं। अच्छी बात है भाई, निजी आ, कुछ चीजें होती हैं, हमें उसको सार्वजनिक करने का हमारा हक है, अच्छी बात है, हम आस्था से जुड़े हुए हैं, हम अपने धर्म से जुड़े हुए हैं। सवाल यही उठता है कि आखिर आपको राम मंदिर, अयोध्या के राम मंदिर से आपको किस बात की चिढ़ है और किस बात की एलर्जी है। बात जो आनंद दुबे जी ने कही वही मेरे मन में भी, मेरे जहन में भी थी कि अंसारी परिवार जिसने जीवन भर संघर्ष किया कि वहां राम मंदिर का नहीं बने, वहां बाबरी मस्जिद कायम रहे, कि पीढ़ियों ने संघर्ष किया, उसने भी ये कह दिया कि क्योंकि हम इस देश के नागरिक हैं और ये देश न्यायालय के फैसलों के ऊपर चलता है, संविधान के ऊपर चलता है, न्यायालय ने ये तय कर दिया है कि ये राम जन्मभूमि।
जी बिल्कुल ठीक। सुशील जी, आपको संक्षेप में आप बताइए, आपको मूल कारण क्या लगता है, किस वजह से ये तर्क तो मैंने खंडित कर दिया कि प्राइवेट हम धर्म हमारी व्यक्तिगत आस्था है, ये तो फर्जी बात है।
हाँ जी, जी अमिताभ
महाकाल में आप धोती पहन के फोटो खिंचाते हो नहीं, ऊपर नंगे बदन,
जी
और बनारस में फोटो नहीं मिल पाई तो आपने रार ठान दी, धतेरे की कर दी, कलेक्टर की भी। क्या बोले हमें फोटो क्यों नहीं दी राहुल गांधी की बनारस वाली? बोले क्या करोगे? बोले डालेंगे नहीं, लोग भी तो जाने हम बाबा के भगत हैं। भैया मेरे पास प्रमाण है उसका, कांग्रेस पार्टी के खड़गे जी से लेके और महा सिगरा मोहल्ला तक का जो प्रभारी था बनारस में, उस तक ने हल्ला मचाया कि राहुल जी की फोटो क्यों नहीं लाए दे रहे हो, जिसमें वो बाबा को जल चढ़ा रहे।
जी
तब वहां व्यक्तिगत नहीं, अयोध्या में कोई शर्मिंदगी है क्या है, मसला समझ नहीं आ रहा।
जी हाँ अमिताभ जी देखिए, इसमें जो लोग दोहरा मापदंड अपना रहे हैं, एक तरफ तो बात करते हैं कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है जहां पर सभी को अपने धर्म के पालन की आजादी है, लेकिन दूसरी तरफ जैसे ही चुनाव आता है तो बाकी धर्मों के प्रतीकों को अपनाने में तो समस्या नहीं रहती, लेकिन सनातन धर्म को हमेशा चुनौती देना, सनातन धर्म के खिलाफ बोलना या इस तरह का आ, काम करना कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से लेकर और आज surya tilak तक ऐसे अवसरों पर कोई ऐसा वक्तव्य न देना, यह ऐसा दिखाता है कि कुछ राजनीतिक दलों के लगता है कि इस देश में सनातन धर्म को आ, उनके खिलाफ बोल करके आप लोकप्रिय हो सकते हैं, क्योंकि कहीं से कोई प्रतिक्रिया नहीं आएगी, क्योंकि इतने ज्यादा लोग उदार हैं कि वो आपको स्वीकार करेंगे उसके बाद।
जी ठीक
तो कहीं ना कहीं अमिताभ जी ये जरूर है कि हमारा वोट बैंक नाराज न हो और जो सनातन धर्म का वोट बैंक है वो लोग इतने उदार हैं कि उसके बावजूद भी हमें स्वीकार करेंगे।
ठीक ठीक पंडित यतिमा, जो बात सुशील जी कह रहे हैं मैं उसके आधे से सहमत हूं, आधे से सहमत नहीं। सनातन धर्म इस मामले में मेरी समझ के तो उदार है कि सड़क पर आपसे क्यों उलझे, लेकिन ई वी एम वाले दिन उसको याद रहता है कि आपका चाल चेहरा और चरित्र क्या है।
चार सौ तेरह से चवालीस पर यूं ही नहीं आ गई पार्टी। सनातन धर्म को बड़ी मेहनत करनी पड़ी। चार सौ तेरह से सुशील जी चवालीस पे ऐसे ही आ गई, नब्बे परसेंट डूब गया, दस परसेंट बचा।
जी
ऐसे ही हो गया क्या यतिमा?
नहीं अमिताभ जी, ऐसे नहीं हुआ। जनमानस को, भारत के जनमानस को ये जो जागरण हुआ है ना भारत के जनमानस का, इसको आज सब कुछ याद है। पाँच सौ साल का संघर्ष भी याद है, काशी भी याद है और मथुरा भी याद है, और ये भी याद है कि किस तरीके से भारत के समूल सनातन के समूल विनाश की बात की गई। और जिस तरीके से ये लोग परहेज कर रहे हैं, वो उद्दंडता, वो छल, वो प्रपंच जो भारत के साथ लगातार सत्तर वर्षों तक किया जाता रहा, उसका जवाब भारत की जनता देना सीख गई है। और ये पिछले दस वर्षों के चुनाव बता रहे हैं, लगातार चुनावों के नतीजे ये बता रहे हैं कि भारत का जनता, ये ठीक है कि सनातन परंपरा जो है वो बहुत उदारवादी है, लेकिन वो दंड देना भी जानती है और दंड देती भी है। और ये भारत के चुनावों ने तय कर दिया है, जिस तरीके से लगातार ये सीटें हार रहे हैं, अमेठी हार गए, तो उसका कारण मुख्यतः ये था कि भारत के जनमानस ने, सनातनियों ने ये तय किया था कि इनको सत्ता में दोबारा आने नहीं देना है, क्योंकि ये हमारे साथ लगातार छल प्रपंच कर रहे हैं और हमारी जो उदारवादिता है, हमारी जो सहिष्णुता है, हमने जो मानवतावादिता दिखाई है, उसका दुरुपयोग निरंतर सत्ता के माध्यम से किया जाता रहा।
जी ठीक जी, ठीक है यतिमा।
आज भारतीय जनमानस इस बात को समझ चुका है और वो उत्तर देना जानता है।
आनंद दुबे, मुझे लग रहा है कि ये भग मंदिरों में भी पिक एंड चूज करना करना चाहते हैं क्या? बोले उनकी फोटो डाल देंगे, इनकी नहीं डालेंगे क्या? वहां बनियान उतार के जाएंगे, जनेऊ डाल के, त्रिपुंड लगा के, ये अलग बात, आरती उल्टी कर दें, जो प्रक्रिया है वो ना समझ पाए उल्टी घुमा दें, लेकिन उसकी फोटो डलवाएंगे।
नहीं, वो ऐसे चढ़ाते हैं,
हाँ, और जहां मान एक हमने वीडियो देखा था, एक सज्जन थे, वो बाबा विश्वनाथ का अभिषेक कर रहे थे, लग रहा था कि क्या होली खेल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, या मिट्टी डाल रहे हैं, क्या है।
वही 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 बता रहा था।
खैर चलिए, वो नहीं सीखा नहीं सीखा, लेकिन मसला वो कि ये क्या देव मंदिरों में और देवताओं में भारत के जो प्राण तत्व हैं उनमें भी आप भेदभाव करेंगे? बोले ना भाई, हम महाकाल का डालेंगे, अयोध्या से हमको एलर्जी है। और महाकाल कहते हैं कि जाके प्रिय न राम वैदेही तजिए ताहि कोटि बैरी सम यद्यपि परम सनेही।
देखिए देखिए अमिताभ जी, ये तो कहा ही है ना कि राखी को सकई राम कर द्रोही, कि ब्रह्मा विष्णु कोई उसको नहीं बचा सकता जो भगवान राम का द्रोही। तो लेकिन आपने जो मूल बात की, देखिए ये बेसिकली क्या है ना, ये इनके राजनीति का ये जो दोहरा चरित्र है वो यही है। और कांग्रेस का तो आप जान ही रहे हैं, बांटो फूट डालो, पहले देश देश को बांटा, फिर जातियों में बांटने की कोशिश की, फिर धर्म के नाम पर लड़ाने की कोशिश की, अब जो है ये सनातन को बांट रहा है। आपको याद है राहुल गांधी कहते हैं हिंदू और हिंदुत्व अलग अलग चीज। कभी सुना आपने उन्होंने कहा कि इस्लाम और मुसलमान अलग अलग है, ईसाई और ईसाइयत अलग अलग है? हिम्मत है बोलने की? ये वही लोग हैं जिन्होंने भगवा आतंकवाद की थ्योरी देश में दी। भगवा आतंकवाद, हिंदुओं को आतंकवादी बताने का काम अगर किसी ने किया तो कांग्रेस पार्टी की सरकार ने। ये इतने गिरे हुए लोग जो सनातन को गाली देने वालों के साथ मिलकर गठबंधन कर रहे हैं। एक चीज। दूसरी चीज, ये जो देवी देवताओं को बांटना और ये सब कर रहे हैं और ये कह रहे हैं धर्म निजी मामला है। अरे आपने अभी कुछ दिन पहले देखा ना, अभी इफ्तारी भी कर रहे थे और उसकी फोटो डाल रहे थे, और इससे पहले तो बाकायदे सरकारी खर्चे पे इफ्तारियां हुआ करती थी दिल्ली से लेके यहां तक। तब धर्म निजी मामला नहीं था, खुल के प्रदर्शन करते थे। राहत इंदौरी को लिखना पड़ा कि आ, सियासत में जरूरी है रवादारी समझता है, ये रोजा तो नहीं रखता पर इफ्तारी समझता है। तो ये ऐसे लोग हैं, इनको पता है। अब आपने एक बात कही ई वी एम वाली, अरे अब तो ई वी एम का बहाना भी चला गया, आप किस पे रोएंगे? सुप्रीम कोर्ट ने कल का बहुत डांटा है, बहुत डांटा है, तब बंद करो बकवास। हमको पता है जब चुनाव होता था बैलेट से, हमने भी बैलेट के चुनाव देखे हैं, तो कहा कि नहीं जर्मनी में तो वहां से, उन्होंने कहा जर्मनी पश्चिम बंगाल इतनी भी जनसंख्या नहीं है जर्मनी, क्या बात कर रहे हो आप, गजब की बात करते हो। उन्होंने कहा कि संस्थाओं को कमजोर करने का काम मत करिए, संस्थाओं पर सवाल उठाने का काम मत करिए। ये कांग्रेस पार्टी, समाजवादी पार्टी जैसे जो दल हैं जो संवैधानिक संस्थाओं को रोज पानी पी पी के कोस रहे हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी टिप्पणी है, उनको इस बात से सीखना चाहिए।
ठीक बात,
लेकिन अमिताभ जी एक चीज, अमिताभ जी बस आखिरी पॉइंट, इनको किसी चीज से मतलब नहीं, चाहे भगवान राम का मंदिर बने उससे भी तकलीफ है, और लोकतंत्र का मंदिर संसद भवन बने उससे भी तकलीफ है।
ठीक है आनंद दुबे जी जी
यहां भी बहिष्कार किया, वहां भी बहिष्कार, और इसीलिए जनता इनका बहिष्कार कर रही है।
ठीक जी आनंद दुबे जी ने एक जी
अब इनके पास एक विकल्प है अमिताभ जी, लास्ट एक विकल्प, कि ये कहते हैं ना कि जैसे कि हमने सदन भंग कर दिया, अब कांग्रेस पार्टी ये करे कि ये नई जनता चुन ले, क्योंकि अब भारत की जो जनमानस है वो इनको वोट नहीं देने वाली है, तो इनको इस जनता को भंग करके अब हो सकता है कहीं से नई जनता लाने पड़े तो इटली उटली में ही चुनाव लड़ सकते हैं।
ठीक जी जी। आनंद दुबे जी ने सुप्रीम कोर्ट में जो ई वी एम पर बहस चल रही है, प्रशांत भूषण जिसको प्लीड कर रहे हैं उसका जिक्र किया। उसमें कल बड़ी एक रोचक टिप्पणी मुझे न्यायमूर्ति की स्मरण में आ गई। सुशील जी, न्यायमूर्ति से उन्होंने कहा, प्रशांत भूषण जी ने, कि पूरे देश की अधिक बहुसंख्यक जनता ई वी एम के खिलाफ है। उनने कहा ये किसने बताया आपको? बोले एक सर्वे हुआ था। बोले मैं प्राइवेट सर्वे करा के आप धारणा बना लेंगे, ये बंद करिए सब। जज ने कहा मेरी उम्र साठ साल हो गई है प्रशांत भूषण जी, मैंने मतपत्र के जरिए चुनाव देखा है, इसलिए हमको ना बताइए। खैर चलिए, वो विषय अलग है। आज का विषय ये, और बिल्कुल तटस्थ भाव से, वो लोग हिपोक्रेट्स हैं जो कहते हैं मन से बहुत ज्यादा राम वाले हैं और भाजपा वालों से ज्यादा राम वाले हैं, लेकिन हम ये दिखावा नहीं करते। अगर दिखावा नहीं करने की आपकी प्रवृत्ति हर जगह एक सी रहती तो हम आपकी बात सही मान लेते। आप झूठ बोलते हैं, आप प्रपंच फैलाते हैं। आपने काशी में धरना दे दिया था सी ओ काशी विश्वनाथ मंदिर के दफ्तर के बाहर, बोले ईंट से ईंट बजा देंगे। बोले क्यों? बोले फोटो लाओ राहुल गांधी का, डालेंगे नहीं हम लोग, भभूत लगाए। क्यों भाई? आप तो कहते हो हम तो किसी को दिखाते नहीं है। कोई पूछ पूछ लेता है आपसे कभी कि भाई होली दिवाली की कोई फोटो नहीं डाली तुमने, बोले नहीं हम अपने मन में मनाते हैं, दिखाते नहीं है। ठीक बात है, फिर वहां क्यों बवाल करते हो? नरेंद्र मोदी गए थे शिलान्यास में, शिलान्यास करने, इसका भूमि पूजन करने अयोध्या जी में मंदिर का, तो उस वक्त रामलला अभी जो गर्भगृह है वहां अस्थायी तौर पर विराजमान थे, तो वो साष्टांग दंडवत हुए प्रधानमंत्री। ये उनका स्वभाव है, वो भाजपा में नहीं होते, जहां भी होते वैसे ही बोल रहा था। जिसे वो गया गए तो उन्होंने गया को गया नहीं कहा, आज क्या कहा? गया जी। ये भारत का स्वभाव है, हम गंगा नहीं बोलते, गंगा जी बोलते हैं। ये हमारा स्वभाव है, ये सिखाना थोड़े ना पड़ेगा। अयोध्या जी बोलते हैं।
तो राहुल जी गए, उसके बाद तब उज्जैन, उन्होंने कांग्रेस के नेताओं से कहा वैसी धोती लाओ जैसी मोदी पहने थे, वैसे ही सब मेरा गेटअप तैयार कराओ, चंदन नंदन त्रिपुंड त्रिपुंड सब व्यवस्थित वैसे ही करो, और वैसे ही लेटने का हम प्रैक्टिस करेंगे, फिर वैसे ही लेटेंगे। लेकिन लेटने की प्रैक्टिस तो इतनी सरल नहीं है ना, जोड़ जोड़ हिल जाता है। क्यों करते हो कॉपी कैट वाला काम? आप तो कह रहे हो कि हम तो मन में करते हैं, हम तो निराकार वाले हैं, तो वहां क्या करने गए थे? आप इस प्रश्न का उत्तर देना ही होगा कि अयोध्या से आपकी अदावत क्या है। उर्दू में पूछ रहा हूं अदावत शब्द ताकि समझ में आसानी से आ जाए। मैं अस्पृश्यता पूछूंगा तो कहेंगे अग्निहोत्री जी इतनी कठिन हिंदी बोलते, कौन समझ पाएगा उनकी बात। आपकी अदावत क्या है हुजूर अयोध्या से? रामलला ने आपकी भैंस खोल ली क्या? नहीं ना। आप, मैं आध्यात्मिक व्यक्ति हूं इसलिए कई बार बहक जाता हूं, लेकिन विभीषण जब आया और शरणागत हुआ सुशील जी यतिमा, तो कहा प्रभु ने लक्ष्मण से कि जल लाओ समुद्र का, हाथ में लिया और जल से तिलक लगा दिया विभीषण के। तुलसी बाबा लिखते हैं कि जितना वैभव, संपन्नता, शक्ति, सामर्थ्य महादेव ने तमाम तपस्या के बाद रावण को दिया था, क्या बड़े जलसे में, उतना सकुचाते हुए रघुनाथ ने माथे पर उंगली रख, अंगूठा रख के दे दिया। बात ये नहीं, मैंने यह प्रसंग क्यों सुनाया? विभीषण ने कहा कि प्रभु अभी तो हमारा टेस्ट नहीं लिया आपने, अभी से क्यों, पहले परख लो भैया। राम ने कहा कि मेरा दर्शन अमोघ है, मेरा दर्शन हो गया तो कुछ ना कुछ तो पाओगे ही। इतना के बाद भी समझ नहीं है तो इसे ना समझो को प्रणाम नहीं, इसे ना समझो को प्रणाम। आप भाजपा से लड़ सकते हैं, नरेंद्र मोदी से लड़ सकते हैं, योगी आदित्यनाथ से लड़ सकते हैं, केशव प्रसाद मौर्य से लड़ सकते हैं, राम से नहीं लड़ सकते। नरसिंह राव जी ने एक बार मुझसे बात कही थी, उन्होंने कहा था कांग्रेस ने जब यह मूर्खता की कि वो राम से लड़ती दिखी तो कांग्रेस का पराभव तय हो गया था उसी दिन। अच्छा, मोदी जी जहां जहां जा चले जाएंगे आप वहां नहीं जाएंगे, वहां से बहिष्कार कर देंगे, तो मोदी जी तो भारत के हर प्रसिद्ध मंदिर में आते जाते हैं पूरी श्रद्धा भक्ति से।
कांग्रेस के मित्रों को याद होगा, अभी वो केदारनाथ गए थे राहुल जी, तो वहां उत्तराखंड के कांग्रेस के अध्यक्ष ने बड़ी कोशिश की कि राहुल जी के चित्र ढंग से टीवी वीवी पे चल जाए, अखबार अखबार में फोटो छप जाए। क्या बोले भाई साहब भंडारे की भी एक फोटो है वो भी चल जाए। क्यों, आप तो प्रदर्शन नहीं करते, वहां के लूडो खेल रहे थे नहीं ना। फिर राम से ही ये मनोमालिन्य क्यों? आज का दृश्य मोदी का दृश्य तो नहीं था, बीजेपी का दृश्य तो नहीं था, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का तो दृश्य नहीं था। कितना अद्भुत दृश्य था रामलला के विग्रह पर surya tilak. नावेद भाई, अगर इसको राहुल जी अपने Twitter हैंडल से डाल देते, अखिलेश जी डाल देते, ममता जी डाल देती, लालू जी डाल देते, तो मान बढ़ता कि नहीं बढ़ता? रा, रामलला का मान अपमान हो ही नहीं सकता, आपका अपमान हो जाता है। और आखिरी बात कहूंगा कि कई बार लोग ये भी कहते हैं कि अमिताभ जी मुद्दों की बात नहीं हो रही चुनाव में, महंगाई की, अरहर की दाल की, चावल की, साबुन की। अच्छा जी, लालू जी तो मुद्दों की बात करते हैं। उन्होंने चुनाव में क्या कहा था नावेद बाबू? नरेंद्र मोदी हिंदू नहीं है, अपनी माताजी के मरने पर बाल नहीं छिलाया। ये मुद्दा था चुनाव का, ये चुनाव का मुद्दा था। आप करो तो लीला, ये नहीं चलेगा ना। वो दौर बीत गया, वो दिन हवा हुए। एक शेर था, आनंद दुबे बहुत शेर को मैं वो रखते हैं ध्यान, वो दिन हवा हुए जब पसीना गुलाब था। आप पूरी हमारे यहां फर्रुखाबाद में, उत्तर प्रदेश में बाइना भेजा जाता है सुशील पांडे जी, तो खाली प्लेट नहीं, जैसे बाइना आपने हमारे घर भेजा तो हम खाली प्लेट नहीं भेजेंगे, उसमें कुछ रख के भेजा जाता है, ना हो तो गुड़ी रखे। तो आप पूड़ी और बूरा भेजोगे तो उस पर गुना रख के वापस भेजेगी भाजपा। उधर से बीत गया। आप मोदी से लड़िए, भाजपा से लड़िए, किसी को आपत्ति नहीं। यह लोकतंत्र का उत्सव है, ये लड़ाई झगड़ा भी लोकतंत्र का ही हिस्सा है। लेकिन राम को आक्षेपित करने का दुस्साहस मत करिए।
आपने कहा रामनवमी की शुभकामनाएं, लिखा है सबने अपने Twitter पर, इतना भारत तो बदल गया, लेकिन चित्र नहीं लगाया। फिर लोग कहते हैं कि भाई क्या बदला। तो आखिरी बात कहूं, आज टी एम सी ने बंगाल में राम जी की शोभा यात्रा निकाली, यतीमा, और कितना बदलाव चाहते हो भैया इतनी जल्दी? अब तो यह हो सकता है कि गंगा गंगा सागर से उत्तराखंड की ओर निकल पड़े, यही बदलाव बचा, बाकी तो हो ही गया। नहीं, दीदी के राज में पिछली बार गोली चली थी, बम चले थे इसी रामनवमी पर। आज मैं देख रहा था टी एम सी के लोग राम राम करते हुए शोभा यात्रा निकाल रहे थे। ये बदलाव अच्छा है क्योंकि राम सबके हैं और सब राम के हैं, इस तत्व को समझिए। धन्यवाद।